हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थर्टीन में आज हम एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू को देख लेते हैं। और एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू है एन कॉर्नर से ली गई है और ये आपकी बुक में लास्ट के पेज में मिल जाएगी एक्सरसाइज, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लेते हैं। इसमें है cylindrical pillar is fifty centimetre in diameter. एक सिलेंड्रिकल पिलर है जिसका फोटो है, जिसकी फिगर मैंने यहाँ पे बनाई है। तो सिलेंड्रिकल पिलर है, उसका सी एस से उसको पेंट किया जाना है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स एक सर्कल यहाँ पे होगा, एक सर्कल यहाँ पे होगा, तो इन दोनों को आपको इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रखा है, उसका डायमीटर है वो 50 सेंटीमीटर दे रखा है और उसकी जो हाइट है वो 3.5 3.5 मीटर दे रखी है। तो स्टूडेंट्स इसमें हमें खास तौर पे ध्यान रखना है, ये जो डायमीटर है वो सेंटीमीटर में दे रखा है और ये मीटर में दे रखा है, तो दोनों यूनिट्स को हमें एक जैसा बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही हमें आगे अपना कैलकुलेशन वर्क आगे बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। Find the cost of painting the covered surface area of pillar. जो पिलर का कवर्ड सरफेस एरिया उस पर पेंट करवाना है, उसकी कॉस्ट बतानी है और किस हिसाब से बतानी है, at the rate of twelve point five zero per square metre, ठीक है। साढ़े बारह रुपये एक स्क्वायर मीटर पे पेंट करवाने का खर्चा है, तो वो आपको बताना है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे अपना देख लेते हैं, यहाँ पे डायमीटर ऑफ पिलर, पिलर का जो डायमीटर कितना दे रखा है यहाँ पे फिफ्टी सेंटीमीटर दे रखा है, फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो दिस इंप्लाइज रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस ऑफ पिलर आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो गया। उसके बाद हाइट ऑफ पिलर दे रखा है यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव मीटर, तो ये थ्री पॉइंट फाइव मीटर रहने देते, इसको थोड़ा सा करते हैं तो यहाँ पे थर्टी फाइव बाई टेन, तो इसको कट कर देते तो फाइव टू जा और फाइव सेवन जा, तो सेवन अपॉन टू और ये आ गया आपका मीटर ही रहने देता हूँ। और ये स्टूडेंट्स यहाँ पे पिलर है तो इसमें यहाँ पे रेडियस इसकी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हो गई और हाइट कितनी हो गई यहाँ से सेवन बाई टू मीटर कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका हो गया। उसके बाद C S C of pillar, C S C of pillar का फार्मूला जो है covered surface area of pillar, क्योंकि पिलर है वो सिलेंड्रिकल है तो सिलेंडर का फार्मूला लगे इसमें टू पाई आर एच, ठीक है। अब इस फार्मूले में जो भी वैल्यू हमें पता वो रख देते हैं। टू तो ऐसे कैसे, पाई कितना होगा twenty two by seven multiply R कितना, रेडियस कितना है, रेडियस रेडियस आपका यहाँ पे ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर इसको मीटर में बदलना पड़ेगा, तो ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, ठीक है। और एच कितना है यहाँ पे हाइट, ये सेवन बाई टू, ये सारा का सारा मीटर में हो गया। तो यहाँ पे जो बी सी एस सी आएगा वो स्क्वायर मीटर में आ जाएगा। तो सेवन से तो सेवन ये कट कर दिया मैंने, उसके बाद ये टू से टू भी कट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ से इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, यहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी टू से करते हैं तो ये पचास आ गए और ये पचास आ गए, तो जीरो फाइव और फाइव, तो कितना आ जाएगा ये फिफ्टी फाइव पॉइंट जीरो और ये स्क्वायर मीटर आ जाएगा। तो लास्ट में हमारा क्या रहेगा इसमें फिफ्टी फाइव स्क्वायर मीटर आपका जो कवर्ड सरफेस ये आ जाएगा पिलर का, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग अपना ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। आगे भी इसको करना है तो अभी देख लेते हैं इसको कैसे करेंगे हम लोग आगे।
स्टूडेंट्स यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना क्योंकि ये वन जीरो नहीं है, यहाँ पे टू जीरो है तो यहाँ पे पॉइंट लगेगा, यहाँ पे ये लग जाएगा पॉइंट, यहाँ पे तो फाइव पॉइंट फाइव आएगा, यहाँ पे जीरो इसको कर देता हूँ, five point five zero square metre आएगा। तो यहाँ पे जब ये जीरो लास्ट में हटाएंगे तो हम लोग कितना आएगा, फाइव पॉइंट फाइव मीटर आ जाएगा, ठीक है, फाइव पॉइंट फाइव स्क्वायर मीटर आएगा, क्योंकि यहाँ पे वन जीरो नहीं है, यहाँ पे टू जीरो है तो टू के बाद पॉइंट लगेगा, तो यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा इसमें, ठीक है, तो फाइव पॉइंट फाइव आ जाएगा इसमें। यहाँ पे थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है क्योंकि मेरा ध्यान रहा है इसमें टेन का, तो टेन के बाद यहाँ पे मैंने एक के बाद प्लेस पॉइंट लगा दिया, तो यहाँ पे दो जीरो है तो दो के बाद यहाँ पे वन जीरो टू जीरो यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट, ठीक है। ये तो five point five square metre आ गया। अब करते हैं कॉस्ट की बात, ठीक है, कॉस्ट ऑफ पेंटिंग, तो यहाँ पे करते हैं cost of painting on one square metre. Cost of painting on one square metre is equal to rupees यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, चलो ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो रहने देते हैं। अगर करना चाहें तो यहाँ पे हम कर सकते हैं वन टू फाइव जीरो, और ये इसका जब यहाँ से हटाएंगे तो एक ये वन आ जाएगा, ये दो जीरो आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ से ये जीरो से जीरो कैंसिल कर देता हूँ, तो फाइव और ये ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा rupees twenty five by two. ऐसे भी हम लोग इसको कर सकते हैं। तो cost of painting on pillar, cost of painting on pillar, और पिलर कितना है फाइव पॉइंट फाइव स्क्वायर मीटर। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से फाइव पॉइंट फाइव को भी कर देता हूँ, तो ट्वेंटी फाइव बाई टू और ये फिफ्टी फाइव बाई क्या कर देता हूँ, इसको five point five fifty five by ten कर देता हूँ, ठीक है। तो इससे कोई ज़्यादा हमें फ़ायदा तो नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी देख लेते हैं यहाँ से। तो इसको जब आगे जो सोल्व करते हैं तो यहाँ से सोल्व करेंगे तो इसको इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इसको ट्वेंटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो देख लेते हैं यहाँ से ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव को और फिफ्टी फाइव को मल्टीप्लाई कर लेता हूँ मैं, तो ये कितना आएगा एक सौ पच्चीस आएगा, और यहाँ पे फाइव टू वन, ठीक है। तो फाइव आ गया, सेवन आ गया और ये थ्री आ गया और ये वन आ गया, ठीक है। One three seven five, one three seven five और अपॉन ट्वेंटी, ये रुपीज़ आ गए, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे, तो और सिंप्लीफाई करते हैं तो इसको देख लेते हैं हमारा ये कितना आता है। तो स्टूडेंट्स अभी इसको डिवाइड करके देखते हैं, यहाँ से यहाँ पे ही कर लेता हूँ, चलो यहाँ से करते हैं। तो वन थ्री सेवन फाइव इसको ट्वेंटी से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी से डिवाइड करते हैं तो यहाँ से देख लेते हैं कितने से जाएगा, सिक्स जा और वन ट्वेंटी, ठीक है। ये सेवन हो गया, ये वन हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब कितने पे जाएगा, एट पे, एट पे जाएगा तो ये कितना आएगा, वन सिक्स एट, ठीक, सॉरी वन सिक्स जीरो आएगा यहाँ पे, वन सिक्स जीरो। तो यहाँ पे फाइव हो गया, यहाँ पे वन हो गया, ठीक है, ये पॉइंट लग गया, यहाँ पे पॉइंट लगा, ये यहाँ पे जीरो लगाया और यहाँ पे जीरो लगाया, तो अभी कितने पे जाएगा, सेवन पे जाएगा, तो सेवन आ गया, तो ये एक सौ चालीस हो गए। फिर ये एक जीरो यहाँ पे लगाया, एक जीरो यहाँ पे लगाया, फाइव आ गया, तो ये लास्ट में कितना आएगा, sixty eight point seven five, यानी अड़सठ रुपये और पिचहत्तर पैसे उसकी जो पिलर पे पेंटिंग की जो कॉस्ट है ना वो आ जाएगी, सिक्सटी एट रुपये और सेवेंटी फाइव पैसे, ठीक है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स हम लोग अपना ये वाला क्वेश्चन कर सकते थे। अभी स्टूडेंट्स हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या करना है, C S C of a of a cylinder is four point four square metre if the radius of the base of the cylinder is zero point seven metre, find its height. इसकी हाइट निकालनी है। तो स्टूडेंट्स क्या है इसमें, सी एस सी ऑफ सिलेंडर हम लोग कर लेते हैं, C S C of cylinder, C S of cylinder का फार्मूला लिख लेते हैं हम टू पाई आर एच, और टू पाई आर एच अपना है कितना, फोर्टी फोर बाई टेन, यहाँ पे स्क्वायर मीटर कर दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद उसमें रेडियस ऑफ इस बेस, तो रेडियस कितनी दे रखी है, रेडियस है उसकी ज़ीरो पॉइंट सेवन मीटर, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इसको और इसको कंपेयर कर देते हैं। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, टू पाई आर एच, ठीक है, is equal to forty four by ten, ठीक है। ये स्टेटमेंट नंबर सॉरी टू कर देता हूँ, यहाँ पे वन कर देता हूँ, ठीक है, फ्रॉम वन एंड टू कर देता हूँ, from one and two, one और टू स्टेटमेंट से आपका ये हो गया। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, यहाँ से टू तो ऐसे कैसे पाई आपका twenty two by seven, R का आपको पता है ये कितना हो जाएगा, सेवन बाई टेन हो जाएगा, और मल्टीप्लाई एच, इसका कुछ पता नहीं है, और ये फोर्टी फोर बाई टेन है, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सेवन से तो सेवन को कट कर देता हूँ, और क्या रहेगा यहाँ से, इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी फोर बाई टेन और मल्टीप्लाई एच, ठीक है, और ये फोर्टी फोर बाई टेन हो गया। तो एच को मैं इधर रखता हूँ, तो ये क्या आएगा फोर्टी फोर बाई टेन, और ये उधर जाके उल्टा हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा ten by forty four, forty four one जा, ये वन जा, ये टेन वन जा, तो ये आ गया वन अपॉन वन। तो एच हमारा कितना आ जाएगा, ये सारा का सारा किसमें दे रखा है मीटर में, तो ये वन मीटर आ जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, so height of cylinder, so height of cylinder, height of cylinder is equal to कितना आएगा वन मीटर। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हम लोग अपना ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। अभी स्टूडेंट्स हम अपना होमवर्क देख लेते हैं। तो होमवर्क में स्टूडेंट्स हमें क्या करना है, solve exercise thirteen point two in fair notebook, और ये एनसीईआरटी कॉर्नर से आपको करना है। Thank you students.